तो स्वागत है Gyapan Academy के इस मजेदार क्लास में और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे पूरे भूगोल का भूचाल और आपके परीक्षा में रहेगा यहीं से सवाल, ये मेरी गारंटी है। अगर कभी आप Geography नहीं पढ़े हैं लेकिन संपूर्ण ये वीडियो Geography का निचोड़ वाला देख लेते हैं तो बहुत शानदार तरीका से आप अपने पेपर लिख करके आएंगे और बहुत खुश होते हुए आएंगे, क्योंकि इस वीडियो में पूरा का पूरा भूगोल का निचोड़ बताया गया, नहीं पूरा का पूरा भूगोल की किताब से मस्ट वीवीआई क्वेश्चन पूरा प्रीवियस ईयर का निकाल करके रख दिया गया। अगर एक बार देख लेते हैं तो पूरा दीर्घोत्तरीय लॉन्ग टाइप जो क्वेश्चन है आपसे नहीं छूटेगा। ऑब्जेक्टिव का पूरा का पूरा प्लेलिस्ट पड़ा हुआ है, जा करके एक बार एग्जाम देने से पहले उसको रिवीजन कर लीजिए। और हाँ, एक जरूरी बात है आपसे ये है कि मैथमेटिक्स का अपलोड होने वाला है लगभग दो ढाई घंटा का एक वीडियो, पूरे मैथमेटिक्स एक ही वीडियो में है। अगर कभी मैथमेटिक्स नहीं पढ़ते हैं तो रिवीजन के तौर पर, ठीक है, अगर कोई नहीं भी पढ़ा है अगर एक बार देख लेता है तो नया आदमी के लिए अस्सी के पार आ जाएगा, और पुराने आदमी अगर जो थोड़ा सा बहुत पढ़े हैं अगर जान जाएंगे तो आप हंड्रेड में हंड्रेड कर सकते हैं। इतना जबरदस्त तरीका से ट्रिक के साथ बताया गया है, तो उस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। मैथमेटिक्स आपका एग्जाम पहला दिन है तो पहला दिन का तैयारी शानदार होना चाहिए, पहला दिन ही डिसाइड हो जाएगा कि रिजल्ट आपका क्या होगा। तो शानदार तरीका से वीडियो को देखना मत भूलिएगा। और ये चलते हैं भूगोल को एक एक क्वेश्चन को बढ़िया से एनालिसिस करने, तो बिना देर किए हम लोग वीडियो की तरफ चलते हैं।
आज का क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और देखिए बिहार बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हैं और बिहार वाला क्वेश्चन बाबू एक भी मत छोड़िएगा। अभी एग्जाम नहीं है ना तो आप परिवर्तन कर सकते हैं, जब एग्जाम दे दीजिएगा तो क्या याद कीजिएगा, कुछ नहीं। अभी जब तक आपका एग्जाम नहीं हुआ है, अगर थोड़ा देर पहले भी कोई क्वेश्चन कोई बता दे रहा है कि जैसे इस टाइप का क्वेश्चन बिहार वाला सब याद करो तो आप कर लीजिए, क्योंकि आज भर यानी कि जितना दिन आपको मेहनत करना है, पीछे का मेहनत का समय गया, अब आज आपको मेहनत करके दिमाग में लोड करने का समय है। तो बिहार वाला जिसमें बिहार लग जाए वो क्वेश्चन जरूर पढ़ लीजिएगा, इसलिए क्योंकि बिहार बोर्ड में बिहार वाला क्वेश्चन रहता ही रहता है, ये कभी नहीं छोड़ता है। तो क्वेश्चन को ध्यान से यहाँ पे देखिए, क्वेश्चन है कि बिहार में कृषि की समस्या की विवेचना कीजिए। देखिए बाबू आंसर लिखने का तरीका, आप खुद सोचिए कि बिहार में खेती में क्या क्या समस्या आती है। सिंचाई में समस्या आती है, देखिए किसी किसी कोई खेती करता है तो आता है बाढ़ और लेकर दहा करके चला जाता है, तो अपने से सोच के भी लिख सकते हैं। और यहाँ हम ये क्यों बताएं, ताकि आपके दिमाग में थोड़ा बहुत ये टॉपिक नोट हो जाए, बस टॉपिक आप जान जाइए। और अपने यहाँ देहात में तो देखें ही कैसे होता है सब, ठीक है, तो वही चीज़ आप लिख देना है बस। हाँ, लिखावट खूबसूरत होना चाहिए और ज़्यादा होना चाहिए, ये दिमाग में बैठा लीजिए। यहाँ देखिए, बिहार में कृषि की समस्या की विवेचना करें, अगर ये क्वेश्चन पूछे, बिहार की चार कृषि समस्याओं की व्याख्या करें ये पूछे, बिहार की कृषि समस्याओं पर विस्तार से चर्चा करें ये पूछे, ये तीनों में से कोई क्वेश्चन पूछे आप यही लिखिएगा। पहला लिखिएगा सिंचाई की समस्या यहाँ रहती है, यानी कि बिहार की कृषि मानसून पर आधारित होती है। यहाँ के लोग पता है मानसून पर कि बारिश होगा तो धान उपजेगा, भगवान भरोसे यानी गॉड के भरोसे रहता है। मानसून पर आधारित कृषि होती है। बाढ़ और सूखा यहाँ की नियति है, यहाँ की नियति है कि यहाँ बिहार में बाढ़ होगा, सुखाड़ होगा, फिर भी सिंचाई की समुचित व्यवस्था नहीं है। जब सरकार जानती है कि यहाँ बाढ़ आता है, सुखाड़ आता है, तो सिंचाई की व्यवस्था फिर भी सरकार नहीं की। तो हमारे नेताजी लोग को तो जानते ही हो महान है, ठीक है, तो इस हिसाब से तो थोड़ा बहुत हम लोग को खुद सब करना पड़ेगा।
मिट्टी के कटाव एवं गुणवत्ता में ह्रास, पता है और खेती में काहे दिक्कत होता है, यहाँ मिट्टी कट जाता है पानी की वजह से, या फिर मिट्टी की क्वालिटी अच्छी नहीं होती है। खेती करने का एक रूल होता है कि हर साल अपने खेत का मिट्टी थोड़ा सा ले करके जा, जा करके और चेक कराया जाता है कि हमारी मिट्टी कैसी है, ठीक है। जैसे कि हर व्यक्ति अपने आप को चेकअप कराता है ना, वैसे ही मिट्टी में तो मिट्टी की गुणवत्ता में ह्रास आ गई है। वर्षा देखिए, भारी वर्षा के कारण मिट्टी का कटाव हो जाता है और इसके कारण उसमें कुछ कुछ गुणवत्ता में भी कमी आ जाती है। यहाँ देखिए बाबू, घटिया बीजों का उपयोग, हम लोग जो भी बीज रोपते हैं, देखिएगा कोई कोई अगर किसी चीज़ का बीज रोपेंगे तो जल्दी हो जाएगा, कोई कोई होता ही नहीं है, यानी कि हम लोग को दुकानदार बेवकूफ़ बना देता है लोग, तो घटिया बीज भी रहता है। उच्च कोटि के बीज का उपयोग होने नहीं होने से बिहार के प्रति एकड़ उपज अन्य राज्यों से कम होता है। अच्छा बीज नहीं होता है जिसकी वजह से और राज्यों की अपेक्षा बिहार में कम होता है, क्योंकि बिहार में पता है लोग बड़ी बेवकूफ़ बनाते हैं। खेतों का आकार, एक और कमी है कि बिहार में खेतों का आकार छोटा-छोटा होता है, ठीक है, और जिसके कारण वैज्ञानिक पद्धति यहाँ पे होगा से खेती नहीं होती, यानी वैज्ञानिक तरीका से खेती नहीं होती है। हम लोग वही बैल हल से खेती करते हैं, जबकि खेती को आगे बढ़ाना है ना तो ट्रैक्टर वगैरह होना चाहिए। ट्रैक्टर में हर प्रकार का मतलब जो भी यहाँ घास वगैरह उपजता है उसको काटने उसको हटाने के लिए सब व्यवस्था वैज्ञानिक पद्धति यहाँ नहीं है, ठीक है। अगला देखिए, बिहारों यहाँ पे किसानों की रूढ़िवादिता। अब यहाँ पे बिहार में किसान परिश्रम कम और भाग्य और रूढ़िवादी पर अधिक विश्वास करते हैं। ये ऐसे रूढ़िवादी विचार के हैं कि यहाँ पे भाग्य पे भरोसा करते हैं, जाने दो अगर नहीं हुआ भगवान भरोसे, भगवान के मतलब भगवान गॉड यही चाहते थे कि हमारा खेती इस बार नहीं होगा अगली बार अच्छा होगा, तो ये सबसे बड़ी कमी है। देखिए बाबू, भगवान के भरोसे सब बैठा तो नहीं जा सकता है ना, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, जैव और अजैव संसाधन मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, रट लो बाबू, जैव और अजैव संसाधन। देखिए इन संसाधनों की प्राप्ति जीवमंडल से होती है, इनमें जीवित व्यापक होते हैं। देखिए जैव संसाधन क्या है कि जो से जीवों द्वारा प्राप्त हो, यानी कि जो जीवित हो उससे हम संसाधन, जैसे मछली हमारे लिए एक संसाधन है, मनुष्य संसाधन है, वनस्पति ये सब क्या है, जीवित है। तो जीवित संसाधन का मतलब होता है जो हमारे काम में आ जाए उसे संसाधन कहते हैं। तो जैव माने जीवित संसाधन, अजैव माने मरा हुआ चीज हो, यानी कि उसमें जान नहीं हो और फिर भी वो काम आए। जैसे पत्थर देखे हो तो पत्थर क्या है, हमारा काम, हमारे काम में आता है कि नहीं, लेकिन वो जीवित नहीं है, इसीलिए इसको अजैव बोलेंगे। और जो जीवित होगा हमारे काम आएगा उसे जैव संसाधन। तो इसका डेफिनेशन यहीं पे है। वे सारे संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से बने होते हैं उसे अजैव, और जो सजीव से बने होते हैं उसे जैव, जैसे कि मनुष्य, वनस्पति, यहाँ पे मत्स्य जीवन, पशुपालन, ये सब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हर बार, यानी कि हमको लग रहा है कि चार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, वन संरक्षण। संरक्षण का मतलब होता है बचाव, वन को बचाओ का क्या उपाय है बताइए। आप क्या कर रहे हैं, वन को कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं। थोड़ा सा अगर अपने खेत बनाना हो तो वहां के जंगलों को काट दे रहे हैं, वन का नुकसान करके खेत बना रहे हैं। घर सबसे ज्यादा बन रहा है ना, तो क्या कर रहे हैं हम लोग, एकाएक वन का सफाया करते जा रहे हैं और क्या कर रहे हैं, घर को बनाते जा रहे हैं। तो वन को बचाने का कोई तो उपाय है, या फिर क्वेश्चन पूछे वन संरक्षण के कोई दो कारगर उपाय बताएं।
तो उपाय है कि सबसे पहले वन को बचाने पहले वृक्षारोपण, वृक्ष का रोपण कीजिए। वन संरक्षण के लिए सख्त कानून बनाया जाए, एगो ऐसा कानून बनाया जाए कि कोई भी पेड़ काटेगा, हरा पेड़, तो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। पेड़ को काटने से रोकें, ठीक है। वनों को आग से बचाएं, वनों को अधिक चराई से बचाएं, यानी कि क्या करते हैं लोग ले जा करके जानवर वगैरह उसमें छोड़ देते हैं, बैल भैंस जो भी है, ठीक है, और वो चर के वो सब वृक्ष छोटा सा रहता है और उसको ख़त्म कर देती है। तो ये सबसे बचाना है। चलिए ये क्वेश्चन मस्ट वी वी आई ये भी है। नवीकरणीय संसाधन, इसको परंपरागत संसाधन भी कहते हैं। आपसे पूछेगा अगर परंपरागत संसाधन तो भूलिएगा मत, नवीकरणीय को ही कहते हैं। या अनवीकरणीय अपरंपरागत संसाधन क्या है, उदाहरण दीजिए। देखिए नवीकरणीय संसाधन होता है अगर जिस चीज़ का आप उपयोग कर रहे हैं अपने जीवन में उस काम में ला रहे हैं और वो खत्म नहीं होता हो, ठीक है, खत्म हो तो बहुत समय लग जाए, एक तरह से मानो तो खत्म नहीं होता हो, उसे कहते हैं हम लोग क्या, नवीकरणीय। और जो खत्म हो जाता है उसे अनवीकरणीय। जैसे कि यहाँ समझिएगा ध्यान से, वे वस्तुएं जिनका निर्माण तथा प्रयोग पुनः किया जा सके, वो उपयोग तो हो लेकिन पुनः उपयोग की फिर से उसे प्राप्त किया जा सके। जैसे कि यहाँ उदाहरण के तौर पर सौर ऊर्जा, जब सूरज का हम लोग प्रकाश ले लेते हैं तो क्या प्रकाश खत्म हो जाता है, घट जाता है? नहीं, वो फिर से उतना उत्पन्न हो जाता है, तो वही हो जाता है नवीकरणीय संसाधन। पवन ऊर्जा, ये सब जितनी है ये सब, चाहे पानी, पानी भी हो जाएगा, पानी भी नवीकरणीय संसाधन होता है। अनवीकरणीय जिसका उपयोग करने पर खत्म हो जाए, ये सीमित मात्रा में होता है, जैसे कोयला एक ना एक दिन खत्म हो जाएगा, पेट्रोल खत्म हो जाएगा, प्राकृतिक गैस भी खत्म हो जाएगी। तो वे वे वस्तुएं जिनका भंडार सीमित हो, ठीक है, जिसके निर्माण होने में बहुत अधिक समय लगता है, अनवीकरणीय संसाधन कहलाता है। अगला देखिए, प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण क्यों आवश्यक है? आप बताइए, प्राकृतिक में यानी इस पूरे दुनिया में माने गॉड का बनाया हुआ जो भी चीज़ें हैं उसका हम लोग उपयोग करते हैं, पेड़ पौधा गॉड का बनाया हुआ है, हर चीज़ उसे जड़ी बूटी काम में लाते हैं। तो आखिरकार प्राकृतिक संसाधनों को बचाना क्यों ज़रूरत है भाई, आखिर प्रकृति के लिए क्यों ज़रूरत है? तो प्राकृतिक संसाधन को बचाना आवश्यक है ताकि उनका अधिक समय तक उपयोग किया जा सके। यहाँ इधर कट गया है। प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण की आवश्यकता पर बार बार बल दिया गया है। यदि हम यहाँ समझिएगा, यदि हम ऐसे करते इस दर से प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग जारी रखते हैं तो पर्यावरण को असंतुलित असंतुलन पैदा होगा। अगर इसी तरह से हम प्राकृतिक संसाधनों को बर्बाद करते रहें, डेली डेली उपयोग करते रहें, तो प्रकृति में असंतुलन पैदा हो जाएगा, यानी कि प्रकृति को नुकसान बहुत ज़्यादा पहुंचेगी। कुछ भी देखो, हम लोग क्या करते हैं, पेड़ पौधों को काटते हैं, यानी प्रकृति के साथ खेल रहे हैं। जिस दिन हमारे साथ प्रकृति खेलेगी ना, कहीं के नहीं रहेंगे, ठीक है। संसाधनों के बिना विकास संभव नहीं, याद रखिएगा, प्राकृतिक संसाधनों के बिना विकास संभव नहीं। मान लो कि पेड़ उगना बंद हो जाए, पानी निकलना बंद हो जाए, पहाड़ खत्म हो जाए, क्या कीजिएगा? तो जिस दिन हमसे बदला लेना शुरू कर दी, कहीं के नहीं रहेंगे, ना घर के ना घाट के। यहाँ देखिए, जल संसाधन के क्या उपयोग हैं। जल संसाधन का उपयोग कृषि में सिंचाई के अलावा मनुष्य, पशु एवं अन्य जीवों के पीने के लिए पानी हो जाएगा, नहीं पीने के लिए उपयोग किया जाता है। शक्ति के उत्पादन, गंदे पानी को बहाने, सफाई, यहाँ पे घोंघा मछली, मनोरंजन, यहाँ पे मनोरंजन दिया है, औद्योगिक कार्य एवं सौर परिवहन आदि हेतु किया जाता है। इतना चीज़ के लिए आप दिमाग में बैठा लीजिए, जल संसाधन, आखिर जल का क्या क्या उपयोग है वही आपको लिख देना है। अगर ये नहीं भी लिखते हैं तो अपने हिसाब से लिख लीजिएगा। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, बिहार में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज के नाम बताना है, या फिर ये क्वेश्चन पूछे कि बिहार में खनिज संपदा की क्षमता को संक्षिप्त वर्णन करें, तो आपको लिखना क्या है, मैग्नीज, चूना पत्थर, ठीक है, पायराइड, ये तीनों बिहार में पाए जाने वाले खनिज है। और इसका वर्णन करने का बात हो तो इस तीनों के बारे में लिख देना है, चूना पत्थर के बारे में। चलिए अगला देखिए, बिहार के कृषि आधारित किसी एक उद्योग लिखा है कि विकास एवं वितरण की विवेचना करें। बिहार में कृषि होता है, और कृषि से कोई ना कोई उद्योग धंधा चलता है कि नहीं, बिजनेस चलता है कि नहीं, उसी के बारे में। तो आप जानते हैं कि बिहार में सबसे ज़्यादा लोग खेती पर डिपेंड है, तो यहाँ बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है, यहाँ की 80% आबादी कृषि पर आधारित है, ठीक है। यहाँ सबसे ज़्यादा लोग कृषि पर आधारित हैं और कृषि पर आधारित यहाँ कई उद्योग भी हैं। बहुत सारा ऐसा बिजनेस लोग करते हैं जिसमें सबसे ज़्यादा कृषि का उपयोग करते हैं। कुछ देर के लिए मान लीजिए कि चीनी मिल का बात करें, शुगर मिल जो होता है, तो उसमें क्या होता है, वो कृषि पर आधारित है कि नहीं, तो वो भी एक उद्योग है। लेकिन बताइए खेती होगा मतलब ईख का तभी तो जाके चीनी निकलेगा। जैसे कि चीनी उद्योग, जूट उद्योग, तम्बाकू उद्योग, जितना भी है खेती होगा तभी इन सब का बिजनेस चलेगा। इनमें चीनी उद्योग सबसे प्रमुख है, ठीक है। चीनी उद्योग या बिहार की एक मुख्य कृषि आधारित उद्योग है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन, अभी हम छोटा सा आंसर लिखें, इसके बारे में आपको पूरा पूरा लिखना है, पूरा पूरा पाँच नंबर में देगा तो लिखना है, ठीक है। जल संरक्षण के उपायों का वितरण करें, जल को बचाएं कैसे, तो जल का सही सोच समझ के इस्तेमाल करें, ठीक है। जहां हमको कम पानी में काम हो जाने वाला है वहां क्या करते हैं लोग, क्या करते हैं, अभी मान लीजिए कि नल जल योजना चल रहा है, तो नल जल योजना चल रहा है तो उसमें देखिएगा नल को खोल करके लोग छोड़ दे रहे हैं, क्या करते हैं, छोड़ दे रहे हैं। अगर उनको बोलने जाओ तो बोले कि तुम्हारा है, सरकार का है, लग रहा है कि उनके बाबूजी सरकार हैं इसीलिए ऐसा बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नल जैसे ही खुला, आप देखिए जा करके थोड़ा देर समय देके आप क्या कीजिए, बंद कीजिए, समझिए कि आप पूरे विश्व को एक बहुत बड़ा हेल्प कर रहे हैं। आप तो डायरेक्ट विश्व को हेल्प नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर नल का पानी बंद कर देते हैं तो समझिए कि पूरे विश्व के लिए आप एक छोटा सा काम कर दिए, ठीक है। यहाँ देखिए जल संरक्षण के उपायों को बताना है, तो सबसे पहले वृक्षारोपण कीजिएगा तो ही तो वर्षा वगैरह होगी, ठीक है। जल का जो भी रिसाव होता है वाष्पीकरण को रोकना है, वर्षा के जल को संग्रह करना है, संग्रह माने वर्षा के जल को इकट्ठा करना है। जब आपके ऊपर देखिए घर के ऊपर ऐसे छत होता है ना, छत, तो एक काम कीजिए, छत के ऐसे पानी बहने वाला एक जगह छोड़ दिया जाता है, तो उसको बंद करके उसमें क्या कीजिए, छत के ऊपर पानी इकट्ठा कीजिए और वहाँ से पाइपलाइन द्वारा उसी पानी को खेत में भेजिए। ये मतलब यही होता है जल संग्रह, यानी जल को इकट्ठा करके काम में लाना। हर नागरिक में जल संरक्षण हेतु जागरूकता लानी होगी सबको, यानी एक आदमी से नहीं, सबके अंदर ये समझाना पड़ेगा सबको कि आप जल के प्रति मतलब सचेत रहें, किसी को जल को नुकसान नहीं होना चाहिए, मतलब ऐसा बोलना पड़ेगा। हर नागरिक सावर की जगह बाल्टी में पानी भरकर स्नान करे। सावर देखे हो ना, ऐसे सावर दीवार में लगा रहता है और लोग क्या करते हैं, पानी ऐसे चालू कर देते हैं, जितना मन करे चलाना तो है नहीं। जब बाल्टी में हम लोग पानी भर के नहाते हैं तो क्या करते हैं, कम में नहा लेते हैं कि दोबारा चलाना पड़ेगा। सावर है खोल दो, जितना देर मन करे पानी को यूज़ करो। तो ये सावर का उपयोग कम करें, बाल्टी का उपयोग ज़्यादा करें, ठीक है। आलस की वजह से भी थोड़ा बहुत कम उपयोग करेंगे। यहाँ देखिए भारत के दो नकदी एवं दो रेशे वाली फसलों के नाम बताएं। नकदी का मतलब समझते हैं, माने जिसको बेच के नगद पैसा उसी समय मिल जाए उसे नकदी फसल, आज जिसमें रेशा हो उसे रेशे वाली फसल। तो जैसे गन्ना वगैरह को बेचिएगा ना, गन्ना, कपास, तंबाकू, चाय, कॉफ़ी, जूट, तो इसमें ज़्यादा नहीं। अब मान लीजिए कुछ देर के लिए धान गेहूँ है तो थोड़ा समय लगता है, नकदी फसल वो भी है लेकिन उसमें समय लगता है, ये सब जल्दी बिक जाता है, ठीक है। तो अच्छा बताइए, आप डायरेक्ट कपास नहीं बेच सकते, कपास का रुई बनाइएगा, यही सब ना कीजिएगा, तब उसको कुछ बना करके तब बेचिएगा, लेकिन ये सब डायरेक्ट बिक जाता है। तो डायरेक्ट बेच करके नगद पैसा मिल जाए उसे नकदी फसल, और जिसमें रेशा हो जैसे कपास और जूट, ये क्या है, रेशे वाले पौधे हैं। आपसे पूछा जाएगा सबसे ज़्यादा कपास कहाँ पाया जाता है, तो आपको बताना पड़ेगा, बता दे रहे हैं महाराष्ट्र में पाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे बताया था ना कि काका के पास गन था, तो याद होना चाहिए, ट्रिक तो आपको सब याद होना चाहिए, बहुत सारा ट्रिक है। पर्यावरण के लिए वन क्यों महत्वपूर्ण है, बताइए कि पर्यावरण हमारा जो है उसके लिए वन, तो बताइए ना, वन है तभी तो पर्यावरण है। अगर पर्यावरण अच्छा से संतुलित है, यानी अच्छा से हम लोग ऑक्सीजन ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, जो भी काम करें वो सब वन की देन है। जिस दिन वृक्ष खत्म हो गया उस दिन मानव का पूरे विश्व के जीवन अस्तित्व खत्म हो जाएगा। यानी कि यहाँ समझिएगा कि एक मिनट रुकिए, अब देखिए, वन पर्यावरण में उपलब्ध प्रदूषण को दूर करता है। जितने भी कार्बन डाइऑक्साइड है ना, जो हमको कार्बन डाइऑक्साइड तो हम ले नहीं सकते हैं, तो उसको क्या करता है, पेड़ पौधा सोख लेता है। यही है जो बिना स्वार्थ के हमारी मदद करता है। वनों से मानव विभिन्न प्रकार के भोजन प्राप्त कर सकता है, ठीक है। यहाँ देखिए, यह मानव की जीवनदानी, जीवनदानी औषधि देता है, यानी मानव के लिए क्या देता है, औषधि यानी दवा का काम करता है। बहुत ऐसा चीज़ है, जैसे छोटा मोटा, जैसे तुलसी का पेड़ देखे हो, वो पौधा होता है, वो दवा के काम में आता है। तो बहुत ऐसे पौधे हैं, कैंसर की बीमारी के इलाज करने के लिए बहुत सारा ऐसा पौधा है, तो हमें औषधि के रूप में भी वो काम आता है। आश्रय और छाया प्रदान करता है, वहाँ पेड़ के नीचे लोग रहते भी हैं, हवा, भोजन, फल, लकड़ी, पानी, द्रव, दवा जो भी है प्रदान करते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए क्वेश्चन ध्यान से समझिए, नदी घाटी परियोजना के किन्हीं दो लाभों को बताएं। नदी घाटी परियोजना समझते हैं, देखिए नदी के लाभ बता दें, नदी से क्या क्या लाभ है, ठीक है। और नदी घाटी परियोजना का मतलब क्या होता है, नदी बह रही है और उस पर बांध वगैरह बना देते हैं, तो जो परियोजना कोई काम कर देते हैं तो क्यों बांध बनाते हैं, ताकि पानी को यहाँ रोक ले। तो नदी, इसको बहुउद्देशीय परियोजना भी कहते हैं, बहुउद्देशीय परियोजना, यानी कि बहुत सारे उद्देश्यों से अगर एक कोई काम किया जाता है तो उसे बहुउद्देशीय परियोजना कहते हैं। जैसे कि अगर पानी यहाँ समुद्र से पानी जा रहा है, अगर यहाँ पे बांध बना के पानी को रोक रहे हैं तो एक वजह नहीं होता है, बहुत सारा वजह होता है। जब आप बांध बनाइएगा तो उसमें क्या होगा, एगो तो सबसे पहले इधर ज़्यादा पानी जा रहा है तो बाढ़ को नियंत्रित करेगा, उसके बाद से जहाँ बांध बनता है वहाँ छोटा छोटा टरबाइन लगा दिया जाता है, मोटर, और उसके द्वारा बिजली तैयार किया जाता है। वहाँ से छोटा छोटा नहर निकाल लिया जाता है साइड साइड से, ताकि हर गांव में खेती के लिए क्या पहुँचाया जा सके, ये पानी पहुँचाया जा सके। कई मतलब काम है नदी घाटी परियोजना का। बाढ़ को नियंत्रण करना, मृदा अपरदन पर नियंत्रण, मिट्टी के कटाव को रोकना, ये सब नदी का काम है, नदी घाटी परियोजना का काम है।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। किस प्रकार मानव क्रियाएं वनस्पति एवं जीव जंतु के लिए ह्रास के लिए उत्तरदायी है? आप बताइए कि मानव का जो भी काम है, माने कुछ ऐसा काम है जिससे वनस्पति यानी पेड़ पौधा का नुकसान पहुंचता है, जीव जंतु को नुकसान पहुंचता है, आखिर वो क्यों पहुंचता है? तो देखिएगा, हम लोग जब फैक्ट्री खोलते हैं तो जब फैक्ट्री खोलते हैं तो हम लोग प्रकृति को नुकसान पहुंचाते हैं। कैसे? उसका जो भी धुआं वगैरह निकलेगा वो वनस्पति पर प्रभाव डालेगा, पर्यावरण पर प्रभाव डालेगा, ठीक है। वहाँ सबसे पहले तो फैक्ट्री बैठाने के लिए जितना भी जंगल होगा वहाँ काटना पड़ेगा, नुकसान पहुँचा कि नहीं? बहुत सारे जीव जंतुओं को भी नुकसान यहाँ पहुँचता है। तो थोड़ा समझते हैं, मानव क्रियाएं यहाँ पे होगा, ठीक है, जीव जंतु एवं वन्य को नुकसान पहुंचाती है, जैसे कि आवास का विखंडन, यानी कि पहले जंगलों में जानवर रहते थे, जब हम लोग जंगल काट देंगे तो उन लोग के आवास यानी घर का विखंडन हो जाएगा, ठीक है, यानी घर नहीं रह पाएगा। यहाँ अगला क्वेश्चन देखिए, सॉरी यही बड़े बाघ का निर्माण, बड़े बड़े बाघ का हम लोग निर्माण करते हैं, खनन, प्रदूषण, पर्यावरण प्रदूषण होता है, विदेशी प्रजातियों की का परिचय, अवैध हत्या, यानी हम लोग क्या करते हैं देखिएगा, जब मानव अपना विकास करना चाहते हैं तो उस समय लोग जानवरों को लोग मारने लगते हैं, जैसे हाथी के दांत के लिए हाथी को पहले लोग मार देते थे। संसाधनों का अत्यधिक दोहन होने लगता है, यानी दुरुपयोग होने लगता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगर क्वेश्चन पूछे प्राकृतिक संसाधन, वही बात बार बार रिपीट होता है, संसाधन माने जो काम में आ जाए, तो प्राकृतिक का संसाधन को हम कैसे बचाएं, कैसे संरक्षण करें, ठीक है। तो क्या क्या उपाय, प्राकृतिक संसाधन को बचाने बचाना आवश्यक है ताकि उनका अधिक समय तक उपयोग किया जा सके। प्राकृतिक संसाधन के लिए संरक्षण आवश्यकता, संरक्षण की आवश्यकता पर बार बार बल दिया गया है। यदि हम इस दौर के से प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग जारी रखते हैं तो क्या होगा, हम पर्यावरण को असंतुलित पैदा करेंगे। ये हम ऊपर भी क्वेश्चन बता चुके हैं कि इसी तरह इसी स्पीड में हम पर्यावरण को नुकसान पहुंचाएं तो ये असंतुलित हो जाएगा, और यह असंतुलित हो जाएगा तो हम लोग को नुकसान पहुंचाने लगेगा, ठीक है। चलिए ये देखते हैं, इंडिविजुअल डिफरेंस थोड़ा सा समझ लें, एक तरह से यही है। जैव विविधता, यानी जैव मतलब होता है जो आपको बताए थे ना जैव संसाधन, जैव जो जीवित हो, जो भी जीवित यहाँ पे दुनिया में चीज़ें जैसे कि जानवर है, मानव है, जो भी है, उसमें विविधता का मतलब होता है उसमें कुछ ना कुछ भिन्नताएं होती है। आप बताइए कि मानव और जानवर में फ़र्क है कि नहीं? तो जैव विभिन्नता क्या है? हर दुनिया की चीज़ जिसमें क्या विभिन्नताएं पाई जाती हैं, यानी ये कुछ अलग तरीका, दुनिया का कोई इंसान एक समान नहीं है। लोग कहते हैं कि पांचों उंगली सेम नहीं है, उसी तरह सब इंसान सेम नहीं है, कोई जीव जंतु सेम नहीं है, सबका सोच अलग अलग है, वही है जैव विभिन्नता। यानी जीवों में विभिन्नता को जैव विभिन्नता कहते हैं। जैसे जैव विभिन्नता स्थलीय, समुद्री, रेगिस्तानी, पारिस्थितिक तंत्र, ये जितना भी इस सब में क्या होता है, विभिन्नता स्रोत से जीवित, यहाँ जीवित जीवों के बीच भिन्नताएं हैं, यानी जो भी इस दुनिया में जीव जीवित है उस सब में विभिन्नताएं पाई जाती है, उसे जैव विभिन्नता कहते हैं। समझ गए? समझिएगा। फसल चक्रण, मृदा में किस प्रकार सहायता करता है। अब इसको कैसे बनेगा? फसल चक्रण का मतलब होता है कि मान लीजिए कि एक खेत हो गया और खेत में बदल बदल के बीज रोप रहे हैं, तो इसी को फसल चक्रण कहते हैं। आज गेहूं रोपे, धान रोपे, कपास रोपे, अलग अलग चीज़ आप रोप रहे हैं ना, ठीक है, मटर रोपे, चना रोपे, तो जब आप अलग अलग प्रकार के बीज रोपते हैं तो उसी को बोलते हैं फसल चक्रण। ये मृदा को बचाने में बहुत सहायता करता है। कैसे सहायता करता है? देखिए, अगर एक ही प्रकार के आप फसल को रोपेंगे खेत में, यानी कि बुआई करेंगे, ठीक है, तो मृदा में यानी कि इसका उर्वरकता शक्ति कम हो जाता है, यानी कमजोर पड़ने लगती है। अगर बदल बदल के रोपेंगे, तेलहन रोपिए, दलहन रोपिए, तो उर्वरकता शक्ति बरकरार रहती है। जैसे कि यहाँ देखिए, फसल चक्रण से मृदा का उर्वरकता शक्ति बरकरार रहती है। गेहूं, चावल, मक्का, आलू आदि के लगातार उगने से मृदा के पोषक तत्वों में कमी आ जाती है। एक ही जाति के लिए अगर रोपिएगा तो क्या होगा, मृदा में कम, मृदा के पोषक तत्वों में कमी आ जाती है। इसीलिए इसे तेलहन एवं दलहन की खेती पुनः किया जाता है। आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि अगर मान लीजिए कि आपके खेत में उर्वरकता शक्ति खत्म हो गई है तो उसके लिए आप अब क्या बोलते हैं उसको, अरहर का खेती किया जाता है। यानी उसमें क्या होता है, हमको यूरिया डालने की खेत में ज़रूरत नहीं पड़ती है। तीन साल पर अरहर का खेती अगर कर रहे हैं, यानी रहर का, ठीक है, तो हमको कभी भी यूरिया खरीद के डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, खनिज के संरक्षण एवं प्रबंध से आप क्या समझते हैं? खनिज जो भी है, खनिज का मतलब जमीन से, यानी कि जमीन के अंदर से खोद करके निकाला जाए, खनन करके निकाला जाए, उसे खनिज कहते हैं। तो जो निकाला जाएगा वो कभी ना कभी तो खत्म हो जाएगा ना, तो उसका संरक्षण करना है, यानी बचाव करना है। तो अब क्या समझते हैं इससे? तो खनिज संसाधन के विवेकपूर्ण उपयोग, यानी सोच समझ के उपयोग यहाँ पे तीन बातों पर निर्भर करता है। खनिज के निरंतर दोहन पर नियंत्रण, निरंतर दोहन पर नियंत्रण रखे, दोहर लिखा गया है, दोहन यानी कि निरंतर उपयोग से क्या करें, नियंत्रण रखें, और उनका बचत पूर्वक उपयोग एवं कच्चे माल के रूप में सस्ते विकल्पों की खोज करें। खनिजों पर नियंत्रण के अलावा उनके विकल्पों को खोजें कि आखिर और मान लीजिए कि उपयोग कर रहे हैं, खाली उपयोग करते हैं, एक दिन खत्म हो जाएगा ना जी, तो हमको ये खोजना भी चाहिए कि और कहाँ कहाँ खनिज है, ठीक है। अब देखिए, खनिजों के अपशिष्ट पदार्थों को बुद्धि यानी बुद्धिमत्ता पूर्वक उपयोग करें, जो भी है उसका उसको सोच समझ के इस्तेमाल करें। परिस्थितिक पर पड़ने वाले कुप्रभाव पर नियंत्रण करें, यानी कि आगे भविष्य में जो भी परिवर्तन है उस पर नियंत्रण हो सकता है। और खनिज निर्माण के लिए चक्रीय पद्धति को अपनाना क्या प्रबंध करना चाहिए। चक्रीय पद्धति का मतलब आज यहाँ थोड़ा सा उपयोग कर लीजिए, फिर खोज करके यहाँ उपयोग कीजिए, फिर यहाँ, एक ही जगह से बार बार उपयोग कीजिए तो खत्म हो जाएगा ना। जिस तरह फसल चक्रण था वैसे ही ये भी है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, सौर ऊर्जा का उत्पादन कैसे होता है? यानी सौर ऊर्जा समझते हैं, सूरज के द्वारा हम लोग लाइट जलाते हैं कि नहीं, तो सबसे पहले एक सोलर प्लेट लगाते हैं, उस पर सूर्य का प्रकाश पड़ता है और वो हमें विद्युत उत्पन्न करता है नीचे। तो देखिए यहाँ पे सूर्य से प्राप्त इस ऊर्जा को फोटोवोल्टिक परिवर्तन द्वारा उत्पन्न किया जाता है। फोटोवोल्टिक परिवर्तन द्वारा ये विद्युत में बदल जाता है और यही क्या करता है, जब सूर्य से निकला प्रकाश यहाँ पे सोलर प्लेट से टकराती है तब ये विद्युत उत्पन्न करती है, उसके द्वारा हम लोग को जो ऊर्जा मिलता है जिससे हम लोग बल्ब वगैरह जला लेते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए ये क्वेश्चन बाबू पूछेगा मस्ट बी भी आई है, बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हैं और ये क्वेश्चन अगर नहीं देखते हो तो बाबू आपको नुकसान पहुंचेगा। ये तीनों में से एक पूछ देता है, उदारीकरण क्या है, निजीकरण क्या है, वैश्वीकरण क्या है। तो वैश्वीकरण तो बता दिए हैं, इसे भूमंडलीकरण भी कहते हैं।
उदारीकरण समझिएगा, उद्योगों को स्थापित करने के लिए एवं व्यापार को आसान बनाने के लिए सभी नियमों एवं, यहाँ पे पहुंच गलत लिखा गया, लचीलापन बनाने की क्रिया को उदारीकरण कहते हैं। समझिएगा, यानी कि आप अगर कहीं किसी देश में जा रहे हैं और वहाँ आपको पूर्ण रूप से आज़ादी है कि जो मन करे वो व्यापार कर सकते हो, ठीक है, तो उसी को एक तरह से समझ जाना उदारीकरण करते हैं। किसी प्रकार का रोक टोक नहीं होना चाहिए, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उदारीकरण बोलते हैं। यहाँ पे इसमें मुख्य रूप से व्यापार होते हैं। बाजार में प्रतिस्पर्धा, अगर मान लीजिए कि कोई भी व्यापार करने लगेगा तो हर सामान सस्ता होने लगता है और बाजार में कंपटीशन बढ़ जाता है। ये तुमसे सस्ता बेचेगा, इसी के देखा देखी क्या करेगा, ये दूसरा सस्ता बेचने लगेगा, तो बाजार में सामान का वैल्यू डाउन हो जाता है। निजीकरण क्या है, तो जो भी आप बिजनेस कर रहे हैं और वो बिजनेस पर सिर्फ अगर आपका अधिकार है व्यापार पर, तो उसी को उद्योग धंधा पर अगर किसी निजी व्यक्ति का अधिकार होता है तो उसे क्या बोलते हैं, निजीकरण बोलते हैं। वैश्वीकरण क्या है, तो देखिए देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ना वैश्वीकरण कहलाता है। यानी कि एक देश में बहुत सारे देश आकर के अगर व्यापार कर रहे हैं तो हर देश का सामान यहाँ पे मिलेगा कि नहीं, तो ऐसी चीज़ों को वैश्वीकरण कहते हैं। इसीलिए हम लोग को देखना विदेश का चीज़ मिल जाता है ना, क्योंकि हम लोग एक दूसरे से व्यापार करते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पेट्रोलियम से किन किन वस्तुओं का निर्माण होता है। पेट्रोलियम का मतलब पेट्रोल मत समझिएगा, ठीक है, पेट्रोलियम यहाँ पे पेट्रोल नहीं होता है, बल्कि पेट्रोलियम से पेट्रोल, डीजल, किरोसिन कई सारी चीज़ें बनाई जाती है, याद रखिएगा। यहाँ ये क्वेश्चन देखिए, हवाई परिवहन के किन्हीं दो प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करें। हवाई परिवहन समझते हैं, यानी जो भी आसमान में उड़ने वाली जहाज वगैरह है उनकी कोई विशेषता है? अरे बहुत सारी विशेषता है यार, देखो ना, वो हम लोग को कहीं से भी जल्दी पहुंचा देती है, फास्ट चलने वाली सबसे ज़्यादा परिवहन है, यातायात में तीव्रता तो करती है। यहाँ देखिए, यह यातायात में सबसे तीव्रगामी साधन है, सबसे तेज पहुंचाती है। इनके लिए मार्ग का निर्माण और रख रखाव नहीं करना चाहिए, इसके लिए ज़्यादा सड़क बनाने की ऊपर ज़रूरत नहीं है, ठीक है, वो ऊपर उड़ के कहीं से कहीं जा सकते हैं, उनके लिए ये नहीं कि उनमें जाम वगैरह कभी लगता है जी, कभी भी ऐसा नहीं होता है, ठीक है। अत्यधिक ऊंचाई पर उड़ने के कारण इसे प्राकृतिक बाधाओं का सामना नहीं करना पड़ता है, कितना भी ऊपर उड़े कोई बाधा नहीं रहता है, लेकिन हम लोग सड़क पर अगर चल रहे हैं तो बहुत सारी बाधाएँ आती है, तो यही फायदा होता है, यही विशेषता है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, बिहार में वनों के अभाव के दो कारण लिखें। तो बताइए बिहार में काहे वन की कमी हो रही है? लोग वन को काट दे रहे हैं घर बनाने के लिए, फैक्ट्री बनाने के लिए, अलग अलग जो भी काम करना है तो डायरेक्ट लोग पेड़ पौधा पर डायरेक्ट प्रहार करते हैं। तो कृषि क्षेत्र के विस्तार जब होगा तो लोग वन को काटेंगे, कृषि का क्षेत्र बढ़ेगा। तो आवास भूमि का विस्तार, कल कारखानों का विकास, वन संबंधित मानव चेतना का अभाव, और वन संबंधित जब तक इंसान की सोच नहीं बदलेगी, चेतना नहीं बदलेगी, तब तक लोग क्या होगा, वन का विनाश ही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वन की यहाँ पे बिहार में वन संपदा की वर्तमान दशा क्या है? अभी बताइए कि बिहार में क्या कंडीशन है। तो बाबू जब से हमारा झारखंड हमसे टूटा है तब से बिहार की स्थिति वन के मामले में बहुत ही दयनीय हो जाए, क्योंकि एक तरह से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा हम लोग को खनन करके चीज़ें जो खनिज होता है वो झारखंड में चला गया और बिहार में कुछ नहीं बचा। यहाँ पे बचा तो सिर्फ राजनीतिक, और यहाँ कुछ राजनीति के दलाल बच गए और कुछ नहीं बचा है। ये बाबू दिमाग में बैठा लीजिएगा, लेकिन ये आपको लिखना नहीं है कि राजनीति के दलाल बैठे हैं। यहाँ देखिए, विभाजन के बाद बिहार वन संपदा में क्या हो गया, निर्धन हो गया, यानी विभाजन इस प्रदेश के यहाँ पे यानी छः लाख इक्कीस हज़ार छः सौ पैंतीस लगभग हेक्टेयर क्षेत्र में जंगलों, यहाँ पे क्षेत्र में ही जंगल फैले हुए हैं, जो प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का छः पॉइंट यानी सिक्स जीरो परसेंट है। पूरे प्रदेश का छः परसेंट ही यहाँ वन फैला हुआ है, ठीक है। बिहार में यहाँ पे होगा, बिहार में वनों का वितरण बहुत ही अस-, असमान है। इन प्रदेशों के अधिकांश वन दक्षिणी पठारों भागों और उत्तरी के उप हिमालय क्षेत्रों में ही फैले हुए हैं। मैदानी भाग में के बहुत जिले, बहुत से जिले की दशा दयनीय है, यानी कि हम बात करें मैदानी भाग की जहाँ पे क्षेत्र है तो वहाँ पे वन तो है ही नहीं, ठीक है। अब यहाँ देखिए, पर्यावरण संतुलन के लिए लगभग 33% वन चाहिए। कितना परसेंट? किसी भी देश को, राज्य को, किसी भी इलाका को अगर शुद्ध रखना है तो पूरे देश का 33% हिस्सा वन चाहिए। यानी अगर एक देश का बात करें तो इतना परसेंट अगर वन रहेगा तो आराम से ऑक्सीजन मिल जाएगा पूरे देश को, ठीक है, जो कि बिहार में नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, और आज का ये शायद लास्ट क्वेश्चन होगा, भारतीय नदियों के प्रदूषण के कारणों को लिखे। भारत में नदी प्रदूषण काहे होता है, इसके कारण को लिखना है। तो देखिए, जितना भी कल कारखाना से कचरा निकलता है, ठीक है, जो भी वो कहाँ लोग नदियों में ही बहाते हैं, आपको थोड़ा देर बाद हम फिगर दिखाने वाले हैं, समझिएगा। भारत में प्राय नगर एवं कल कारखानों, कल कारखाने नदियों के किनारे अवस्थित होते हैं। जितने भी बड़े बड़े फैक्ट्री होते हैं ना, वो कहाँ होते हैं, कल कारखाने के किनारे होते, सॉरी नदियों के किनारे होते हैं। इन नगरों के गंदे जल और कल कारखानों के कचड़े को प्राय नदियों में गिरा दिया जाता है और साथ ही कृषि में उपयोग की जाने वाले रसायन, उर्वरक, कीटनाशक को जल में मिला मिल जाने के कारण नदियों का जल क्या हो जाता है, प्रदूषण होता है। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं, देखिए कितना सुंदर कचरा गिर रहा है, देख रहे हैं ना। तो ये बताइए जल नदी को प्रदूषित करेगा कि नहीं, ठीक है। ये पर्यावरण के लिए वन कैसे महत्वपूर्ण है, ये बता दिए कि वन को शुद्ध रखना है तो पर्यावरण को शुद्ध रखना है तो वन की जरूरत है। यहाँ देखिए एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपदा प्रबंधन की क्या उपयोगिता है या फिर आपदा प्रबंधक क्या है। तो प्रबंधक होता है, समझिएगा। आपदा का मतलब होता है विपत। अगर कोई भी विपत आ रहा है, जैसे भूकंप आ जाना, ठीक है, सुनामी आ जाना, ठीक है, ये सब जितना भी चक्रवात, ये सब जितना भी है, ये सब अगर आएगा तो इसका प्रबंध यानी इसके बचाव को ही आपदा प्रबंधक कहते हैं, ठीक है। यहाँ देखिएगा क्या क्या विपत आ रहा है। आपदा प्रबंधन का उद्देश्य, आपदा को प्रबंध यानी बचाने का उद्देश्य खतरों से होने वाले संभावित नुकसान को कम करना या उनसे क्या है बचाना है। आपदा के पीड़ितों को यहाँ पे त्वरित लिखा है क्या, त्वरित और उचित सहायता का आश्वासन देना चाहिए। यानी कि उन लोगों को बोलना चाहिए कि आप लोग घबराइए मत, जो भी नुकसान हुआ है उसको सरकार भरपाई करेगी या फिर हम लोग आपके साथ हैं, उसको आश्वासन देना चाहिए। और तेजी से और प्रभावी वस, क्या करा, वसूल हासिल करे, वसूल नहीं होगा, ठीक है, तेजी से उस पर क्या करना चाहिए, काम करना चाहिए। और सरकार द्वारा, सरकार को जो भी आपदा का, आपदा द्वारा नुकसान होता है उसकी क्षति का भरपाया करना चाहिए, क्योंकि आपदा कह के नहीं आती है। तो इसका समाधान करने के लिए हमें बहुत प्रकार के यंत्रों की जरूरत होती है जो आपदा आने से पहले हम लोग को सूचित कर देता है। इससे कुछ हद तक सुविधाएं भी मिलती है।
यहाँ देखिए सुखाड़ के प्रभाव को कम करने का उपाय। मान लीजिए कि सुखा हो, सुखाड़ हो जा रहा है तो सुखाड़ के प्रभाव को कम, क्योंकि आपने तो शुरू शुरू में क्या किया है कि पूरा का पूरा दिया तो सुखाड़ होगा ही। तो देखिए अब जो भी खेत में सिंचाई करते हैं तो पूरा का पूरा सिंचाई मत कर दीजिए। सुखाड़ के लिए उत्तरदायी कारक तो समझिएगा, सबसे पहले पौधा रोपिए, यानी पौधारोपण द्वारा तथा सुखारोधी फसलों की कृषि करके सूखे के प्रभाव को सीमित किया जा सकता है। ठीक है, सिंचाई के तरीकों में परिवर्तन करके। हम लोग क्या करते हैं, एक ही बार पूरा का पूरा पानी खेत में खोल देते हैं, लेकिन वैसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, तरीका बदलना चाहिए। जल के दुरुपयोग को रोकने वाली सिंचाई पद्धति, देखो कैसे सिंचाई किया जाता है। एक होता है ड्रिप सिंचाई, ठीक है, और एक होता है स्प्रिंकलर सिंचाई। याद रखिएगा ये दो प्रकार की सिंचाई होता है। अभी दोनों में अंतर क्या है, तो यहाँ अंतर बताया गया है। इसको बोलते हैं ड्रिप सिंचाई। जहाँ जहाँ देखिए सब जगह यहाँ पे क्या बिछाया गया, पाइप बिछाया गया, और जहाँ जहाँ यहाँ पौधा लगा है ना वहाँ पे पाइप को थोड़ा सा फोड़ दिया गया है, सिर्फ जहाँ पौधा है वहीं पे पानी गिरेगा, उसी को ड्रिप सिंचाई, यानी टप टप पानी गिरेगा उसे ड्रिप सिंचाई कहते हैं। और यहाँ पे देखिए ये सिंचाई किसे कहते हैं, स्प्रिंकलर सिंचाई किसे कहते हैं, तो ये वाला सिंचाई एक जगह लगा के हर जगह ऐसे पानी डाल दीजिए, पानी भी कम लगता है। ठीक है, और यहाँ देखिए आकस्मिक प्रबंध, एकाएक अगर मान लीजिए कोई घटना हो जाए और जल्दी से उसका प्रबंध प्रबंधक करना है तो उसके लिए स्थानीय प्रशासन जो आपके साइड में जो पुलिस व्यवस्था है उन लोगों की क्या भूमिका रहती है। मान लीजिए कि आग लग गया तो आप डायरेक्ट फायर ब्रिगेड फायर ब्रिगेडर को कॉल करते हैं क्या कि वो आकर के बुझा जाता है, तो उन लोगों की भूमिका कुछ ना कुछ रहती है। थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। यहाँ देखिए स्थानीय प्रशासन का मदद से की मदद से आपदा प्रभावित क्षेत्रों में शिविर का निर्माण करें। जहाँ जहाँ आपदा आ रहा है वहाँ वहाँ कैंप लगा के वहाँ के प्रशासन को रहना चाहिए, ताकि जब भी आपदा आए उन लोगों को क्या करें, उन लोगों की सेवा कर सके। यहाँ पे देखिए प्राथमिक उपचार करें, एम्बुलेंस, डॉक्टर, अग्निशामक इत्यादि सुविधा को प्रदान किया जाता है, जिससे आपदा प्रबंधन को सरल एवं सहज बनाया जा सकता है। ठीक है, एट लास्ट आज का क्वेश्चन रहेगा सोपानी कृषि क्या है, समझिएगा सीढ़ीनुमा कृषि। यहाँ देख सकते हैं कितना खूबसूरत यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा। सोपानी कृषि क्या होता है, यानी ये सब पर्वतीय इलाका में किया जाता है और सबसे ज़्यादा उत्तराखंड में किया जाता है। इस प्रकार की खेती की जाती है सीढ़ीनुमा खेती। यहाँ देखिए, यहाँ आंसर समझिएगा, पहाड़ों की ढलानों पर सीढ़ियों के आकार के छोटे छोटे क्या होते हैं, खेत विकसित किए जाते हैं, जो मृदा अपरदन और बारिश के पानी को क्या बहने से रोकने में सहायता प्रदान करते हैं। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, सोपानी कृषि कहते हैं, जो कहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है, उत्तराखंड में होता है। तो ये मस्ट वीवीआई क्वेश्चन रहा जो डायरेक्ट आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। याद रखिएगा भूगोल सब पे भारी नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है, भूगोल में एकदम भूचाल ला देना है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा।
लगा हो वीडियो शानदार तो लाइक को दबाओ एक बार और शेयर भी कर दो मेरे यार।